हेलो दोस्तों, चूंकि बहुत से एग्जाम होने वाले हैं इसलिए हम पहला टेस्ट यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं, टेस्ट वन। इसमें आपको जो है विभिन्न मुस्लिम आंदोलन को सीक्वेंस वाइज सजाना है। हमने जो है जैसे तैसे दिया, आपको इसको अरेंज करना है। ए देवबंद आंदोलन, बी वहाबी आंदोलन, सी अहमदिया आंदोलन और डी अलीगढ़ आंदोलन। आपको बताना है कि कौन सबसे पहले हुआ और कौन सबसे बाद में हुआ। क्वेश्चन नंबर टू, ये हिंदू समाज के आंदोलन है, मतलब हिंदू आंदोलन और हिंदू समाज से संबंधित है, इसको भी आपको अरेंज करना है। ए सत्य शोधक समाज, बी प्रार्थना समाज, सी आर्य समाज और डी रामकृष्ण मिशन। दोस्तों क्वेश्चन के पैटर्न जो है उनमें थोड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, तो आप ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी तैयार रहिए। Question number three, widow remarriage act, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है, जो 1856 में पास हुआ था, इसको पास कराने में किस भारतीय रिफॉर्मर का बहुत अहम भूमिका रहा था? ये कैनिंग के समय पास हुआ था, डलहौजी के समय नहीं, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, किस मुस्लिम आंदोलन को राजा राम मोहन रॉय के ब्रह्म समाज से तुलना की जाती है, क्योंकि ये मुस्लिम आंदोलन जो था थोड़ा उदारवादी था। क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें अलग-अलग ब्राह्म समाज के नाम दिए हुए हैं और उसके संस्थापक के नाम दिए, आपको मैच करना है। इसमें काफी कंफ्यूजन होता है, इसलिए आपको इसको ध्यान से करना है। हमने एक तरफ दिया है आदि ब्राह्म समाज, भारतीय ब्राह्म समाज और साधारण ब्राह्म समाज, मतलब ब्राह्मण समाज को हिंदी में ब्राह्म समाज बोलते हैं। और इधर अलग-अलग फाउंडर हैं, हमने सीक्वेंस वाइज नहीं दिया है, आनंद मोहन, देवेंद्रनाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन। तो आपको सही मैच करना है। राजा राम मोहन रॉय ने जो है ब्राह्म समाज की स्थापना की थी, फिर बाद में जो है उसमें काफी, अ, अ, अलग-अलग लीडर्स आए और फिर उनके बीच मतभेद रहा और फिर वो अलग-अलग हो गए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, 1857 आंदोलन में किस मुस्लिम आंदोलन की भी हिस्सेदारी रही? क्वेश्चन नंबर सेवन, यंग बंगाल आंदोलन जो है ये किसने स्टार्ट किया था? क्वेश्चन नंबर एट, भारत की पहली मतलब महिला एसोसिएशन ऑल इंडिया लेवल पे जिसका नाम है भारत स्त्री महामंडल, 1910 में स्थापित हुई थी, इसकी स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर नाइन, दास प्रथा स्लेवरी सिस्टम पे प्रतिबंध कब लगाया गया था भारत में? क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में पहली महिला यूनिवर्सिटी किसके द्वारा शुरू की गई थी और कब की गई थी? ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
क्वेश्चन नंबर 11, किसको भारत का मार्टिन लूथर किंग माना जाता है? देखिए, भारतीय रिनायसा जो है उसके लिए राजा राम मोहन रॉय को जानते हैं, लेकिन बहुत लोग समझते हैं कि मार्टिन लूथर किंग भी राजा राम मोहन रॉय को बोलते हैं, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि पुनर्जागरण का पिता जो है वो राजा राम मोहन रॉय को मानते हैं, लेकिन मार्टिन लूथर किंग का जो दर्जा है वो किसी और समाज सुधारक को दिया जाता है, तो इसमें आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसमें जैसे तो मैंने पूछा है पहली महिला यूनिवर्सिटी, अगर पहला महिला स्कूल बोलता तो बिथौन स्कूल होता, 1849 में बना था, ये भी ध्यान रखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12, आत्मसम्मान आंदोलन यानी कि सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट जो है वो किसके द्वारा चलाया गया था? क्वेश्चन नंबर 13, राधा स्वामी सत्संग किसके द्वारा स्टार्ट हुआ था, ये भी बताना कि कब हुआ था। Question number 14, famous book Gulamgiri, जिसमें कि अपर कास्ट के द्वारा जो दलित है उनके शोषण के बारे में बताया गया है, ये फेमस किताब जो है गुलामगिरी, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों। Question number 15, age of consent act जो कि महिलाओं के विवाह से संबंधित है, मतलब उनको मैरिजेबल एज से संबंधित है, तो इसमें आपको बताना है कि ये 1891 में पास हुआ था, तो इसको पास करवाने में किस भारतीय समाज सुधार की बहुत अहम भूमिका रही। क्वेश्चन नंबर 16, ब्रह्म समाज यानी कि ब्राह्मो समाज के विरोध में किस सभा का गठन हुआ था, कब हुआ था, किसने किया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 17, कुदी अरासु नाम की जो मैगजीन है ये किसके द्वारा प्रकाशित हुई थी? Question number 18 very very important, इसमें देखिए दलित से संबंधित अलग-अलग जो है फेडरेशन है, आपको बताना या सोसाइटी आपको बताना उसकी स्थापना किसके द्वारा हुई। हमने इधर चार जो फेमस दलित एसोसिएशन उसका नाम दिया है, all India schedule caste federation, all India untouchability league, depress class society, all India depress classes league. और इधर चार लोग जो संबंधित हैं, B R Ambedkar, Jagjivan Ram, V R Shinde और महात्मा गांधी। आपको बताना है कि किसके जो है किसकी स्थापना किसके द्वारा हुई है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होता है, इसलिए आपको ध्यान देना है। All India schedule caste federation, all India untouchability league, depress class society और all India depress classes league, ये चारों अलग-अलग चीज हैं। और यहाँ पे चार लीडर्स के नाम दिए गए हैं, अंबेडकर, जगजीवन राम, we are Shinde और महात्मा गांधी। इसमें आपको मैच करना है। फेमस वर्क दिया गया है सत्यार्थ प्रकाश, सोम प्रकाश और तुहफत अल मुवाहिदीन। और यहाँ पे जो है आप पब्लिशर्स मतलब अलग-अलग समाज सुधारक हैं, आपको बताना है कि किसका किससे मैचिंग होगा। राजा राम मोहन रॉय ऑप्शन में, दयानंद सरस्वती है, ईश्वरचंद्र विद्यासागर है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये अलग अलग एक्ट हैं जो कि संबंधित है मैरिजेबल एज से, आपको बताना है, इसको सही क्रम में सजाना है। Sharda act, native marriage act और एज ऑफ कंसेंट एक्ट। एक बार फिर से हम आपके लिए क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर वन में जो आपको अरेंज करना है कि कौन पहले आंदोलन हुआ था, कौन बाद में हुआ था, अलग अलग पहले आपको मुस्लिम आंदोलन को अरेंज करना है, फिर हिंदू समाज को करना है। तो देखिए क्या क्या आंदोलन दिए हैं यहाँ पे आपको। देवबंद आंदोलन, वहाबी आंदोलन, अहमदिया आंदोलन और अलीगढ़ आंदोलन, आपको इसको सही क्रम में सजाना है। दूसरा में आपको हिंदू समाज या आंदोलन को जो है इसको करेक्ट वे में सजाना है, कौन पहले आया कौन बाद में। ऑप्शन आपके सत्य शोधक समाज, प्रार्थना समाज, आर्य समाज और रामकृष्ण मिशन। साथ ही साथ दोस्तों ये सब आंदोलन और ये सब समाज के संस्थापक कौन है इसको भी आप जरूर से देखिएगा, क्योंकि मैच करने आ सकता है। Question number three, widow remarriage act यानी कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 में पास हुआ था लॉर्ड कैनिंग के समय। इसको पास कराने में किसकी अहम भूमिका थी? क्वेश्चन नंबर फोर, किस मुस्लिम आंदोलन को राजा राम मोहन रॉय के ब्रह्म समाज से तुलना की जाती है? क्योंकि मुस्लिम आंदोलन नॉर्मली कट्टर हुआ करते थे, लेकिन ये उदारवादी मुस्लिम आंदोलन था। क्वेश्चन नंबर फाइव, ब्रह्म समाज का जो है वो तीन अलग अलग भाग होता है, तो तीनों का हमने नाम दिया है आदि ब्रह्म समाज, भारतीय ब्रह्म समाज और साधारण ब्रह्म समाज। और यहाँ पे अलग अलग लीडर्स हैं, आपको मैच करना है, मतलब समाज सुधारक हैं, आपको मैच करना है कि किसके द्वारा कौन सा स्टार्ट किया गया था। आनंद मोहन बोस, देवेंद्रनाथ टैगोर और Keshab Chandra Sen. Question number six, 1857 आंदोलन में किस मुस्लिम आंदोलन ने भी बढ़ चढ़कर उसकी हिस्सेदारी थी? Question number seven, young Bengal आंदोलन किसने स्टार्ट किया था? क्वेश्चन नंबर एट, भारत स्त्री महामंडल 1910 में किसके द्वारा स्थापित की गई थी? क्वेश्चन नंबर नाइन, दास प्रथा पर प्रतिबंध कब लगाया गया था भारत में? क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में पहली महिला यूनिवर्सिटी किसके द्वारा शुरू की गई थी, कब, कहां? क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसको भारत का मार्टिन लूथर किंग माना जाता है? ध्यान रहे राजा राम मोहन रॉय को नहीं माना जाता, उनको भारत में पुनर्जागरण का पिता कहते हैं और भी कई नाम से जानते हैं, मॉडर्न मैन ऑफ इंडिया या फिर और भी उनका कुछ कुछ उप, उपनाम है, लेकिन मार्टिन लूथर किंग उनको नहीं बोलते। तो आपको बताना है कि किसको माना जाता है, किस समाज सुधार को माना जाता है। आत्मसम्मान आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था, कहाँ? राधा स्वामी सत्संग जो है वो किसके द्वारा चालू किया गया था, कब? गुलामगिरी जो है फेमस किताब वो किसके द्वारा लिखी गई थी?
यहां से दोस्तों एक से दो क्वेश्चन जरूर आएंगे, तो इन सब क्वेश्चंस को अच्छे से आपको देखना है, समझना है और ध्यान में रखना है। Question number 15, age of consent act 1891 pass करवाने में किस समाज सुधारक की बहुत अहम भूमिका रही थी? क्वेश्चन नंबर 16, ब्रह्म समाज के विरोध में किस सभा का गठन हुआ था, कब हुआ था, किसके द्वारा हुआ था? क्वेश्चन नंबर 17, कुदी अरासु मैगजीन किसके द्वारा प्रकाशित हुई थी? इसमें आपको मैच करना है। हमने दलित संबंधित इंपॉर्टेंट संगठन के नाम दिए हैं, All India Schedule Caste Federation, All India Untouchability League, Depressed Class Society, All India Depressed Classes League. और यहाँ पे जो है लीडर्स के नाम है अंबेडकर जी का, जगजीवन राम जी का, वी आर शिंदे जी का और महात्मा गांधी जी का। तो आपको मैच करना है कि कौन सही है, मतलब आपको बताना है कि किस किसका जो है किसके द्वारा स्थापना किया गया। इसमें भी आपको मैच करना है। सत्यार्थ प्रकाश, सोम प्रकाश और तुहफ अल मुहाविदीन, ये अलग अलग मैगजीन बुक्स के नाम हैं, आपको बताना है किसके द्वारा पब्लिश की गई है। ऑप्शन में है राजा राम मोहन रॉय, दयानंद सरस्वती और ईश्वरचंद्र विद्यासागर। और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, इसमें अलग अलग एक्ट दिए हैं विवाह संबंधित, आपको मतलब इसमें विवाह संबंधित में क्या एज होना चाहिए विवाह में, उसके संबंधित एक्ट है, आपको सही क्रम में सजाना है। Sharda act, native marriage act और एज ऑफ कंसेंट एक्ट। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। अगर आपको आंसर्स नहीं पता तो प्लीज ढूंढिए और अपने जो है कॉपी में इसको नोट डाउन कर लीजिए। Thank you दोस्तों।